ये पांच नीलम जो है हमारे इंडिया की कश्मीर माइंस के निकले हुए हैं।
ओके।
ऐसा कलर आ जाए ऑक्शन में चले जाते हैं, कई लाख रुपए कैरेट से उसकी स्टार्टिंग होती है। तो Yellow Sapphire और Blue Sapphire एक ही स्टोन में जब मिक्स हो जाते हैं उसे पीताम्बरी बोलते हैं, और ये तब पहना जाता है जब आपके लिए गुरु और शनि दोनों योग कारक हैं।
ओके। ओम नमो नारायण गीतेश जी।
ओम नमो नारायण।
जी।
सर्वेश जी, आज मैं आपको ऐसे दो रत्नों के बारे में बताने जा रहा हूँ जो हमारी वैदिक एस्ट्रोलॉजी में सबसे ज़्यादा डिमांडेड होते हैं। गुरु का रत्न पुखराज और शनि का रत्न नीलम।
ओके।
जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, दो तरह के मैंने स्टोन्स रखे हैं, एक येलो कलर का है और एक ब्लू कलर का है।
हाँ जी। हाँ जी।
तो जो येलो कलर का स्टोन है ये गुरु के लिए पहना जाता है, जुपिटर प्लेनेट के लिए, और ये इसको हम पुखराज कहते हैं, हिंदी में पुखराज कहते हैं, इंग्लिश में इसको Yellow Sapphire बोलते हैं। और जो ब्लू कलर का आपको स्टोन दिख रहा है वो हिंदी में नीलम बोला जाता है इसको, और इंग्लिश में इसको Blue Sapphire बोलते हैं।
हाँ जी। Blue sapphire, okay.
हाँ, और ये शनि ग्रह के लिए पहना जाता है, सैटर्न के लिए।
ओके.
हाँ, तो ये हमारे वैदिक एस्ट्रोलॉजी में सबसे ज़्यादा डिमांडेड स्टोन है। आपको गुरु की कृपा दृष्टि बनी रहे, आपको सही गाइडेंस मिले लाइफ में, सक्सेस मिले। गुरु का रत्न जो है आपको सक्सेस की तरफ ले जाता है।
ओके, तो ये कोई भी पहन सकता है या अगर कुंडली में मतलब पंडित जी बताए तो ही पहनना है, कैसे मतलब?
हाँ हाँ, वैसे गुरु जो है एक सौम्य ग्रह है, लेकिन हमें एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से कंसल्ट करके ही पहनना चाहिए।
हाँ जी।
अगर आपकी कुंडली में गुरु बृहस्पति योग कारक ग्रह है, है ना, और उसकी दृष्टि जहाँ जहाँ जिस जिस घर पे पड़ती है वहाँ वहाँ अबंडेंस रहती है, तो उसके लिए एक अच्छे क्वालिफाइड एस्ट्रोलॉजर से, या आप Om Prakash and Sons में हमें बताएं, हम चेक करके आपको बताएंगे।
हाँ जी, हाँ जी। हम्म हम्म हम्म।
और अगर आपको बृहस्पति आपके लिए योग कारक ग्रह है तो आपको एक ज़रूर एक अच्छा पुखराज पहनना चाहिए।
दोनों की वैल्यू भी मतलब अ, अगर बेनिफिट की बात करें तो दोनों का सेम।
दोनों की वैल्यू भी एक जैसी है। हाँ, और बेन, बेनिफिट अलग अलग है, अलग अलग ग्रहों के लिए है वैदिक एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से।
ओके।
लेकिन इसका ओरिजिन जो है, जैसे कि यहाँ पे जो ये नीलम पुखराज हैं, ये एक ही माइंस से निकले हैं, ये श्रीलंकन ओरिजिन के हैं, एक ही माइंस में से दोनों स्टोन निकले हैं।
जी। ओके। ओके।
इनका जो जेमोलॉजिकली जो ग्रुप है कोरंडम बोलते हैं। जेमोलॉजिकली ये जो मटेरियल है कोरंडम है, स्पीशीज is corundum, और वैरायटी जो है सफायर है।
जी। जी जी। ओके।
एक ही ग्रुप, एक ही फैमिली, एक ही स्टोन है। जो ब्लू हो गया Blue Sapphire, जो येलो हो गया Yellow Sapphire. ये वाले जैसे मैं स्टोन्स दिखा रहा हूँ आपको, ये श्रीलंका से निकले हैं, एक ही जगह से, एक ही ओरिजिन है इनका।
ओके। ओके।
हाँ, तो सबसे पहले मैं इधर आपको ये दिखाना चाहूँगा, ये आपने देखा होगा डार्क येलो कलर का ये जो पुखराज है, ये थाई ओरिजिन का है, लेकिन ये जो है ग्लास फिल्ड पुखराज है ये, मतलब ये नेचुरल नहीं है, इसमें ग्लास की फिलिंग हुई हुई है।
ओके।
सीधी भाषा में ये ग्लास फिल्ड पुखराज है। इसके बाद ये वाला पुखराज है हमारे पास, ये नेचुरल है, ग्लास फिलिंग नहीं है इसमें, लेकिन ये हीटेड होता है, इसका कलर एनहांसमेंट किया हुआ है।
हाँ जी।
ये ये थाई, थाई ओरिजिन का है ये भी, लेकिन इसमें ग्लास फिलिंग नहीं है, हीट से इसका कलर मेंटेन किया गया है।
ओके।
इधर आप देखेंगे ये भी थाईलैंड का नीलम है, इसमें ग्लास फिलिंग हो रखी है। और इधर आप ये वाला देख रहे हैं जो, ये Blue Sapphire जो है थाईलैंड का है, ये हीटेड है और ग्लास फिलिंग भी है इसके अंदर, दोनों प्रोसेस है इसके अंदर।
ओके। ओके।
ये जो आप देख रहे हैं दोनों नीलम, ये बिल्कुल नेचुरल है, ये अफ्रीकन नीलम है, इसका जैसा रंग रूप जो भगवान ने दिया इसको वो यही है।
जी।
माइंस में से ऐसा ही निकला, सिर्फ हमने तराशा है। ये अफ्रीकन माइंस का एक नीलम है, no heated, non heated, non treated.
No heated not heated.
इधर आप जो ये देख रहे हैं ये थाई माइंस का एकदम ब्लैक ओपेक नीलम है। ये काफ़ी सस्ता होता है ये, लेकिन होता नेचुरल है।
Okay.
और जो आप ये वाला सेक्शन देख रहे हैं ना, ये श्रीलंकन सफ़ायर्स का है।
हाँ जी।
इसमें जितने भी हैं सारे श्रीलंकन सफ़ायर और सब natural non heated non treated sapphires हैं। इसमें आप यहाँ पे देखेंगे तो थोड़ा आपको लाइट कलर दिख रहा होगा। हाँ
हाँ, इसमें तो कलर की वैरायटी भी काफ़ी है इसमें।
हाँ, सब सफ़ायर्स हैं ये। जो येलो होता है पुखराज के लिए होता है श्रीलंका का ये, और जो ब्लू होता है ये नीलम के लिए, शनि के लिए होता है।
हाँ जी।
क्वालिटी थोड़ी हल्की वाली है तो इसमें रंग लाइट होता है, रेशा जाला दाग धब्बे सब आ जाएंगे इसमें, इंक्लूजन्स होंगे इसके अंदर।
हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी।
जैसे जैसे आप प्राइस में ऊपर चले जाते जाएंगे आपको फाइन मटेरियल मिलता जाएगा। जैसे कि ये एक बहुत शानदार क्वालिटी का नेचुरल श्रीलंकन माइंस का, सिलोनी माइंस का natural non heated non treated rectangular octagon step cutting का ये पुखराज है।
जी जी।
बहुत फाइन मटेरियल है।
जी दे, देख देखने में बड़ा प्यारा लग रहा है।
हाँ, इसी तरह से अगर नीलम की बात करूं तो ये देखो, ये एक बहुत अच्छी क्वालिटी का श्रीलंकन नीलम है, Blue Sapphire है, एकदम विविड ब्लू कलर है इसका, कॉर्नफ्लावर ब्लू बोला जाता है इसको जेमोलॉजिकली।
हाँ जी।
सबसे अच्छा कलर, हिंदी में इसको मोर पंखी नीलम भी बोल दिया जाता है।
मोर पंखी नीला।
हाँ, तो ये सबसे ज़्यादा डिमांडेड सफ़ायर का कलर होता है ये।
ओके।
हाँ, और जो यहाँ पे जो सबसे वैल्यूएबल अगर मेरे पास कोई नीलम है तो मैं आपको ये दिखाना चाहूँगा।
हाँ जी, हाँ जी।
एक दो तीन चार पाँच, ये पांच नीलम जो है हमारे इंडिया की कश्मीर माइंस के निकले।
ओके।
ऑपरेशनल नहीं है इस वक्त माइन, ये बहुत कम मटेरियल निकलता है इसका। और अगर इसके अंदर कॉर्नफ्लावर ब्लू कलर आ जाए, अगर ऐसा कलर आ जाए, ऑक्शन में चले जाते हैं पीसेस।
ओके।
लाख रुपए कैरेट से उसकी स्टार्टिंग होती है। ये हमारे पास जो है, इसका मैं आपको सर्टिफिकेट भी दिखाऊंगा ओरिजिन का, कश्मीर का सफ़ायर है। इसको उठा के आप देखेंगे तो ट्रांसपेरेंसी और डार्क कलर होता है इसका। जब कश्मीर के सफ़ायर की बात आ जाती है तो हमें एक माइंस टेस्ट सर्टिफिकेट भी कराना होता है, जो कि मैं आपको दिखाता हूँ।
हाँ जी। ओके।
ये एम एल एम एल लेबोरेटरी है जापान की, वहाँ से हमने इसका टेस्ट कराया था। और देखो आपको इसके ओरिजिन में, ओपिनियन में कश्मीर है।
ओके, इंडिया।
हाँ, तो कश्मीर सफ़ायर का जो है माइंस टेस्ट का सर्टिफिकेट भी कराना पड़ता है, तभी हमें इसकी वैल्यू मिलती है। तो सर्वेश जी, ये जो नीलम और पुखराज होते हैं, इनकी वैरायटी होती है सफ़ायर, और जो इनकी स्पीशीज़ होती है होती है कोरंडम।
हाँ जी।
जो रूबी होता है, माणिक होता है, वो भी सेम ग्रुप का है, वो भी कोरंडम है, लेकिन वो रेड होता है।
ओके। हम्म हम्म।
उसमें कलर कॉजिंग जो एजेंट होता है, ट्रेस एलिमेंट होता है, क्रोमियम होता है।
ओके।
ये भी इसका जेमोलॉजिकली एल्यूमिनियम ऑक्साइड ही है, लेकिन इसमें जो Blue Sapphire है, पर्टिकुलरली Blue Sapphire में जो कलर फॉर्म होता है वो आयरन और टाइटेनियम की वजह से होता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। ओके।
हाँ, और Yellow Sapphire जो है उसमें जो येलो कलर आता है वो कलर सेंटर की वजह से आता है। मटेरियल एल्यूमिनियम ऑक्साइड है और जेमोलॉजिकली स्पीशीज जो है ये कोरंडम है। और वैरायटी जो है इसको सफ़ायर बोलते हैं इंग्लिश में, और हिंदी में नीलम और पुखराज बोला जाता है। रही बात इसकी क्वालिटी की, जो प्राइसिंग इनकी वेरी करती है, इनके कट, कलर, क्लैरिटी और कैरेट्स की वजह से होती है।
हम्म हम्म हम्म, ओके।
जैसे कि Blue Sapphire है, इसके अंदर कलर जो है ना वॉयलेट, वॉयलेटिश ब्लू, फिर प्योर ह्यू ब्लू की हो जाती है, और फिर ग्रीनिश ब्लू।
हम्म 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 हम्म, ओके।
मतलब एक रेंज है, violet, violetish blue, royal blue, vivid blue, फिर ग्रीन की तरफ जाने लग जाता है, ग्रीनिश ब्लू।
ओके। ओके।
तो जो सबसे प्रेशियस कैटेगरी होती है वो तो ये प्योर ह्यू विविड ब्लू, उसको जैसे जेमोलॉजिकली विविड ब्लू बोलते हैं, कॉर्नफ्लावर ब्लू बोलते हैं, तो वो सबसे हाईएस्ट डिमांडेड कलर होता है Blue Sapphire का।
हम्म हम्म हम्म,
जैसे जैसे कलर लाइट होता जाता है उसका प्राइस कम हो जाएगा। जो सबसे royal blue, vivid blue colour, मोर पंखी नीलम जिसको बोलते हैं, वो सबसे ज़्यादा डिमांडेड उसका कलर होता है, उसी की प्राइस सबसे ज़्यादा होती है।
जी जी।
और वो नेचुरल होना चाहिए तो उसकी प्राइस और बढ़ जाती है।
ओके।
हीटेड ट्रीटेड होगा तो वैल्यू कम हो जाएगी।
ओके।
इसी तरह जो Yellow Sapphire है,
अच्छा, जित जितना ज़्यादा ब्लू होगा उसका बेनिफिट भी उतना ही ज़्यादा होगा उसके अंदर।
हाँ हाँ, जितना ज़्यादा ब्लू है उसकी पोटेंसी उतनी बढ़ जाती है, उसका काम कर एस्ट्रोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी उसकी पावर बढ़ जाती है, जेमोलॉजिकली भी उसकी वैल्यू बढ़ जाती है क्योंकि उसका कलर बढ़िया है।
ओके। हाँ जी, हाँ जी। ओके।
इसके साथ साथ क्लैरिटी, लेकिन नेचुरल पुखराज में और नीलम में जो श्रीलंका से आते हैं हल्का फुल्का रेशा ज़रूर होता है।
हम्म हम्म हम्म।
जैसे आप लोअर रेंज में जाएंगे तो रेशे जाले बढ़ जाते हैं, जैसे जैसे आप हायर रेंज में जाएंगे रेशा जाला कम हो जाएगा, लेकिन होता ज़रूर है।
ओके। जी जी। ओके।
हाँ, ऐसा भी हो सकता है आपको स्टोन आई ग्लास क्लीन लगे, लेकिन लेंस लगाने पे, उसको टेन एक्स पे देखने पे रेशा ज़रूर होगा।
हम्म हम्म हम्म।
रेशे के बिना नीलम पुखराज नहीं होते। तो ये एक पहचान भी है। अगर आप श्रीलंका का नेचुरल नीलम पुखराज ले रहे हैं तो उसमें रेशा जाला अगर है तो वो नेचुरल की पहचान भी है एक तरह से।
हाँ जी, हाँ जी।
एक क्वालिफाइड जेमोलॉजिस्ट पुखराज नीलम असली है या नकली है, उसकी पहचान उसके इंक्लूजन से ही करता है।
ओके। हाँ जी, हाँ जी। ओके।
तो इंक्लूजन होना ऐसा नहीं कि इंक्लूजन है तो ये तो स्टोन ख़राब हो गया, ऐसा नहीं है।
हाँ जी, हाँ जी।
इंक्लूजन स्टोन में होना भी अच्छा ज़रूरी है और अच्छा है, क्योंकि उसकी नेचुरल नेचर की पहचान है उसकी।
ओके।
हाँ जी।
तो अच्छा, जैसे ये इधर ग्लास फील्ड है तो इनमें कोई भी रेशे वगैरह कुछ नहीं होगा?
नहीं, इस ये ग्लास की फिलिंग है इसमें, लेकिन इसमें भी रेशे हैं।
हाँ जी। ओके।
हाँ, ये मटेरियल प्रोसेस्ड है। और जो जैसे ये श्रीलंका का नीलम पुखराज है, इसमें कोई प्रोसेसिंग नहीं है, इसमें को सिर्फ हमने कटिंग करी है, तराशा है इसको।
हम्म। तो जैसे एक आम आदमी को अगर ख़रीदना है पुखराज या नीलम, अब शॉप वाला तो उसको हो सकता है ये दिखा दे रेशे के साथ, तो कैसे पहचाने कि ओरिजिनल कौन सा है?
हाँ हाँ। देखो, एक अच्छी रेप्यूटेड शॉप से लोगे आप तो वो आपको सही इन्फॉर्मेशन देगा।
हाँ जी।
जैसे कि मैं आपको दे रहा हूँ कि ये थाईलैंड का पुखराज है और ग्लास फील्ड है, है ना।
जी जी। हाँ जी।
अगर आपका देखो, हम रिकमेंड नेचुरल स्टोन ही करते हैं।
जी।
एस्ट्रोलॉजिकली जो बेनिफिट है आपको नेचुरल स्टोन का ही मिलेगा, है ना।
हाँ जी।
लेकिन अगर आप अफोर्ड नहीं कर सकते एक श्रीलंका का नीलम पुखराज और आपको लोअर रेंज में ही जाना है, तो आपके पास कोई और ऑप्शन नहीं है, आपको थाईलैंड का ही लेना पड़ेगा।
ओके।
आप थाईलैंड का हीटेड वाला ले सकते हैं। अगर हीटेड वाला भी आपके बजट में नहीं है, आपको और लोअर रेंज में जाना है, तो फिर ये ग्लास फील्ड आ जाता है।
हाँ जी। ओके।
हाँ, इसमें ग्लास की फीलिंग हो जाती है, बहुत ही इकोनॉमिकल होता है।
तो बेनिफिट होता है इसके पहनने का या फिर मतलब?
देखो, कलर थेरेपी के हिसाब से आप कह सकते हो बेनिफिट मिल जाएगा कस्टमर को।
ओके।
हाँ, लेकिन वैदिक एस्ट्रोलॉजी में जो हम रिकमेंड करते हैं वो कि श्रीलंका का नीलम पुखराज ही करते हैं, जो कि नेचुरल होता है।
ओके। अच्छा, अगर इनकी प्राइसिंग की बात करें अब तो?
हाँ, मैं प्राइसिंग बता देता हूँ आपको।
जी।
ग्लास फील्ड पुखराज है, ये सिर्फ मात्र पाँच सौ रुपये कैरेट में मिल जाता है।
ओके।
हाँ, इसके जैसे ये वाला, ये ये भी ग्लास फिल्ड नीलम है, ये डेढ़ सौ से पाँच सौ रुपये कैरेट की रेंज में आ जाता है।
जी जी। ओके।
इसमें थोड़ा अच्छा कलर का जो है ये पाँच सौ रुपये कैरेट से दो हज़ार रुपये कैरेट की रेंज में आ जाता है।
हाँ जी। ओके।
हाँ, ये वाला जो थाईलैंड का हीटेड पुखराज है, ग्लास फिलिंग नहीं है इसमें, हाँ, ये वाला हज़ार रुपये कैरेट से दो हज़ार रुपये कैरेट की रेंज में आ जाता है।
हाँ जी। हाँ जी हाँ जी। ओके।
हाँ, ये वाला जो है ये नेचुरल अफ्रीकन नीलम है, इसमें कोई हीट, कोई ट्रीटमेंट नहीं है, कोई ग्लास फिलिंग नहीं, नेचुरल नीलम है, लेकिन इकोनॉमिकल होता है ये भी।
जी। ओके।
ये पाँच सौ रुपये कैरेट से लेके पंद्रह सौ रुपये कैरेट की रेंज में आ जाता है।
ओके।
और ये थाईलैंड का नेचुरल Blue Sapphire है, थोड़ा ओपेक है ये और ब्लैकिश कलर है इसका, ये डेढ़ सौ रुपये कैरेट से पाँच सौ रुपये कैरेट की रेंज में आ जाता है।
हाँ जी हाँ जी। जी जी। ओके। बट ये मतलब इतना सस्ता क्यों है फिर अगर
नेचुरल है, जेम क्वालिटी नहीं है ना इसकी, इसमें ट्रांसपेरेंसी नहीं है।
ओके। ओके।
हाँ, एस्ट्रोलॉजिकली भी स्टोन ट्रांसपेरेंट होना चाहिए उसी की।
ओके।
देखो एक स्टोन जो है ना, उसकी वैल्यू जो है उसकी प्रॉपर्टीज़ की वजह से होती है।
जी।
अब ये ओपेक है ना स्टोन, तो इसमें ट्रांसपेरेंसी नहीं है, तो लाइट लाइट पास नहीं होगी, स्टोन की ब्यूटी उसकी एनहांस हुई नहीं, ओपेक पत्थर है तो उसकी वैल्यू कम होगी।
ओके। हम्म हम्म हम्म, ओके।
ये जैसे श्रीलंका के नीलम पुखराज हैं, अगर आप ये वाले, इनकी शुरुआत जो होती है ना Om Prakash and Sons पे हम जो स्टॉक करते हैं, इनकी शुरुआत तीन हज़ार रुपये कैरेट से है।
हाँ जी।
ये वाले जो नीलम पुखराज हैं ये तीन हज़ार रुपये कैरेट की रेंज में मिल जाएंगे आपको, लेकिन इसमें रेशा जाला दिखेगा आपको।
हाँ जी। ओके। ओके।
हाँ,
इस इसमें जैसे ये वाला येलो हो गया तो ये पुखराज हो गए, और ये ब्लू हो गया तो ये नीलम हो।
पुखराज हो गया, हाँ, ये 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 नीलम हो गया ब्लू वाला।
ओके।
हाँ, ऐसी इसी प्रकार मैं आपको एक बता दूं, किसी किसी कुंडली में जो है गुरु और शनि दोनों ही योग कारक हो जाते हैं, और उस केस में एक एस्ट्रोलॉजर जो है आपको कभी-कभी पीताम्बरी या नीलांबरी स्टोन रिकमेंड करेगा।
ओके।
ये बहुत बहुत आपने सुना भी होगा, हाँ, दोनों कलर मिक्स हो जाते हैं।
अच्छा, जो दो, दो दोनों कलर लिए हुए होता है तो।
और ये देखो, ये मैं आपको दिखा भी देता हूँ एक स्टोन, जैसे कि आप ये स्टोन देख सकते हैं, ये एक बहुत अच्छी क्वालिटी का, जेम क्वालिटी का पीताम्बरी है।
हाँ जी हाँ जी। जी जी। ओके।
आप देखेंगे इसके अंदर येलो भी है और ब्लू भी मिक्स हो रहा है।
इसमें और ब्लू भी है। हाँ जी हाँ जी।
जैसे मैं आप इस मूव कर रहा हूँ ना इसको स्टोन को, हाँ, तो एक ही स्टोन में जब नीलम और पुखराज दोनों मिक्स हो जाते हैं तो उसे पीताम्बरी बोला जाता है।
जी जी जी।
ये देखो, ये बहुत अच्छी क्वालिटी का पीताम्बरी है।
ओके। हाँ जी, इसमें बिल्कुल ब्लू खिल के आ रहा है एकदम से।
हाँ, ब्लू और येलो दोनों, हाँ, तो Yellow Sapphire और Blue Sapphire एक ही स्टोन में जब मिक्स हो जाते हैं उसे पीताम्बरी बोलते हैं।
हाँ जी हाँ जी। ओके।
और ये तब पहना जाता है जब आपके लिए गुरु और शनि दोनों योग कारक हैं। और एक अच्छा क्वालिफाइड एस्ट्रोलॉजर आप, आपको ये रिकमेंड करेगा आपकी कुंडली के अनुसार कि आपको एक पीताम्बरी पहनना है।
जी जी। ओके।
हाँ, तो वो पीताम्बरी जो है श्रीलंकन में ही मिलेगा आपको, और कहीं मिलेगा नहीं आपको।
अच्छा। जी।
तो ये पाँच हज़ार रुपये कैरेट की रेंज है। ये Blue Sapphire है, ये Yellow Sapphire है।
ओके। ओके।
हाँ, इसके बाद आप यहाँ वाली रेंज में आएंगे तो दस हज़ार रुपये कैरेट की रेंज है। ये Yellow Sapphire है, Blue sapphire है, साइज़ छोटा है ये, इसमें जैसे बड़ा साइज़ हो जाता है, देखो स्टोन का साइज़ बड़ा होने से भी उसकी वैल्यू बढ़ जाती है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हाँ जी।
जैसे कि आप यहाँ आ जाएंगे, ये देखो आप, ये विविड येलो ब्लू सब, Yellow Sapphire है, इसका कलर देखो आप येलो, हाँ इसलिए इसकी वैल्यू ज़्यादा है।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
ये वाला पंद्रह हज़ार रुपये कैरेट का है पुखराज।
ट्रांसपेरेंसी भी बिल्कुल फाइन है।
हाँ हाँ जी, हाँ जी बिल्कुल।
हाँ जी।
ऐसी प्रकार ये जो नीलम है देखो आप, विविड ब्लू है ये भी,
जी जी।
ये भी पंद्रह हज़ार रुपये कैरेट का है।
ओके।
हम्म। जैसे जैसे ऊपर जा चले जाएंगे पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार। और यहाँ पे जो मेरे पास ये कश्मीर का जो नीलम है, हाँ ये जो है पचपन हज़ार रुपये कैरेट का है।
हाँ जी। ये पचपन हज़ार रुपये कैरेट है।
हाँ हाँ जी,
ओके। अच्छा, जैसे आपने बताया था इधर, अगर मैं इसकी करता हूँ, ये भी डार्क है बिल्कुल, ट्रांसपेरेंसी नहीं है, तो उसके बावजूद भी इतना महंगा क्यों है?
हाँ नहीं है, ये माइंस बहुत रेयर है। अगर इसमें खुलापन और ट्रांसपेरेंसी आ जाएगी ना तो दस लाख रुपए कैरेट, पंद्रह लाख रुपए कैरेट का रेट हो जाता है कश्मीरी हो।
हाँ जी।
और।
फ्रेंड्स, ये थी हमारी वीडियो पुखराज और नीलम स्टोन के ऊपर। आई होप आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दीजिएगा। अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आने वाली इसी तरह की वीडियो आपको मिलती रहे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमो नारायण।